और अमेरिका ने बड़ा प्लान तैयार कर दिया है। अब कहा यह जा रहा है कि अगर ईरान ने Israel पर हमला किया तो सबसे बड़ा नुकसान ईरान का ही होने वाला है, क्योंकि बाइडेन और नेतन्याहू ने ईरान को चौथे फ्रंट पर घेर लिया है। ये रिपोर्ट देखिए।
Unequivocally condemn it and resolutely fight it, without exception.
हानिया की कसम, ग़ाज़ा बनेगा Israel. इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को हमास चीफ हानिया को इस्माइल ने तेहरान में ऐसी मौत मारा है कि उसके बाद से पूरा अरब वर्ल्ड हानिया के बदले की कस्में खा रहा है। इन हालातों में ईरान सबसे बुरी तरह से फंस गया है। ईरान के पास सिर्फ एक रास्ता बचा है, Israel को ग़ाज़ा बना दो, वरना Israel और अमेरिका मिलकर ईरान को दूसरा ग़ाज़ा बनाने में जरा भी देरी नहीं करेंगे। और इसकी भीषण तैयारी पूरी हो चुकी है। ईरान पर इस वक्त Israel से खूनी बदला लेने का बहुत ज्यादा दबाव आ चुका है, लेकिन इधर Israel ने ईरान को साफ चेतावनी दी है कि अगर Israel पर ईरान की तरफ से हमला हुआ तो ईरान पर ऐसा हमला होगा कि उसकी आने वाली नस्लें तक याद रखेंगी। Israel की खुफिया एजेंसियां मोसाद और शिन बेत ने जो इनपुट पीएम नेतन्याहू को दिए हैं, उसके हिसाब से Israel बहत्तर घंटे के अंदर ईरान की I R G C और हिजबुल्लाह के टॉप कमांडरों को मार देगी, ताकि ईरान और हिजबुल्लाह की तरफ से जंग पर बड़े फैसले लेने वाला कोई नहीं बचे। इधर Israel को अमेरिका से जबरदस्त साथ मिलने लगा है, जिसने पूरे मिडल ईस्ट को आग में झोंकने का काम किया है। जरा देखिए समंदर में कैसे अमेरिकी नौसेना के घातक युद्धपोत Israel का साथ देने के लिए पहुंच रहे हैं।
ईरान और हिजबुल्लाह के हमले को देखते हुए अमेरिका ने अपनी सेना को समंदर में उतार दिया है। जानकारी के मुताबिक अमेरिका ने मिडिल ईस्ट में अतिरिक्त लड़ाकू विमान और नौसेना के युद्धपोत उतारे हैं। मध्य पूर्व और यूरोप में अतिरिक्त नौसेना क्रूजर और डिस्ट्रॉयर भेजने की मंजूरी अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने दे दी है। अमेरिका ईरान की घातक बैलिस्टिक मिसाइलों को मार गिराने की तैयारी कर चुका है। इसके अलावा अमेरिका में लड़ाकू विमानों का एक अतिरिक्त स्क्वाड्रन भी ईरान से मुकाबले के लिए तैयार हो चुका है। अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने U S S Abraham Lincoln carrier strike group को तैनात करने का ऐलान कर दिया है। इसको लेकर पेंटागन ने कहा है कि इससे land based ballistic missile defence system और ज्यादा मजबूत होगा और ईरान और हिजबुल्लाह जैसे दुश्मनों को तबाह करने में जबरदस्त मदद मिलेगी।
סגרנו חשבון עם מוחסן ונסגור חשבון עם כל מי שפוגע בנו, כל מי שטובח בילדינו, כל מי שרוצח את אזרחינו, כל מי שפוגע במדינתנו, דמו בראשו.
هذه مواقف تاريخية، مواقف رجال، مواقف عظماء، يقول الموقف في الوقت المناسب. هذه جريمة لضيف على الجمهورية الإسلامية لا بد أن يدفع مرتكبها وهو الاحتلال الإسرائيلي أن يدفع الثمن. الآن نترك تدفيع الثمن للجهات المختصة. والقسام اليوم أعلن أن الاحتلال لن ينجو من العقاب، وقد فتح الآفاق للمقاومة. لنترك الميدان يحدد كيف ترد الأمة.
Israel तीन मोर्चे पर युद्ध लड़ रहा है। इस्माइल हानिया की हत्या के ईरान और आतंकी संगठन हिजबुल्लाह बौखलाए हुए हैं। ऐसे में Israel भी पूरी तरह से तैयार है। अगर ईरान ने Israel पर हमला किया तो उसे छह देशों के गठबंधन से सामना करना होगा।
ईरान को गाजा बना देगा Israel. पीएम नेतन्याहू गाजा के बाद ईरान और हिजबुल्लाह को एक साथ निपटा देना चाहते हैं। इसके लिए नेतन्याहू को अमेरिका की सख्त जरूरत थी, जो अब पूरी हो चुकी है। अमेरिकी दौरे पर जब नेतन्याहू गए थे तो उस वक्त अमेरिकी कांग्रेस को संबोधित करते हुए नेतन्याहू ने डंके की चोट पर कहा था कि ईरान ही वो शैतानी धुरी है जो मिडिल ईस्ट में Israel और अमेरिका के ठिकानों पर आतंकी हमला करवाता है और अब हम ईरान और उसके समर्थकों को पूरी तरह से तबाह कर देंगे। नेतन्याहू के इस भाषण के बाद जहां तीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को हिजबुल्लाह के नंबर दो टॉप कमांडर फुआद शुक्र को बेरूत में हवाई हमले में मारा गया, तो वहीं इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को तेहरान में ईरान के सबसे सुरक्षित इमारत में रिमोट कंट्रोल बम से सोते हुए हमास चीफ हानिया को रात पौने दो बजे मार दिया गया। Israel को अच्छी तरह से पता है कि उस पर हमला होगा।
और Israel चाहता भी है कि ईरान और हिजबुल्लाह बड़ा हमला करें ताकि इन दोनों का भी वही हाल किया जाए जो गाजा में किया गया है। गाजा में तीन सौ दिन से ज्यादा की जंग में चालीस हजार से ज्यादा फिलिस्तीनी मारे जा चुके हैं, जबकि बीस हजार के करीब हमास लड़ाके I D F ने मार दिए हैं। जरा देखिए Israel को और कौन कौन से देशों का साथ मिल रहा है। ईरान को जहां कतर, लेबनान, इराक, सीरिया, यमन, तुर्की और फिलिस्तीन का साथ मिल रहा है, तो वहीं Israel को अमेरिका का साथ मिल रहा है। कुछ रिपोर्ट का दावा है कि Israel को अरब देशों का भी साथ मिल रहा है, जिसमें सऊदी अरब, यू ए ई और जॉर्डन शामिल है। रिपोर्ट का दावा है कि इसी साल तेरह अप्रैल को ईरान की ओर से Israel पर मिसाइल और ड्रोन हमला हुआ था। उस वक्त ईरानी मिसाइलों को रोकने में Israel कामयाब रहा था, क्योंकि उसे अमेरिका के साथ साथ जॉर्डन का भी साथ मिला था। वहीं यू ए ई और सऊदी ने भी सूचनाएं अमेरिका को दी थी, जिसका फायदा Israel को मिला।
מסר שלנו לכל המזרח התיכון השבוע. אנחנו, מי שתוקף אזרחי ישראל, מי שתוקף את מדינת ישראל, אנחנו מוכנים ללכת רחוק, יודעים להתאמץ מאוד, להביא מודיעין מאוד מדויק, ללכת, לפגוע, להרוג וגם לקחת סיכונים. ותקפנו בביירות ואנחנו תוקפים בעזה, ואנחנו נהיה מאוד חזקים בהגנה, ואחר כך גם נתקוף מאוד חזק.
इधर Israel ने ऐसा वॉर प्लान बनाया है जो ईरान और हिजबुल्लाह के हमले के वक्त जबरदस्त काम कर सकता है। दावों के मुताबिक Israel ने बम शेल्टर तैयार करने को कहा। दावा किया जा रहा है कि जब ईरान घातक मिसाइलों से हमला करेगा और हिजबुल्लाह रॉकेट से इजरायली शहरों पर हमला करेगा, उस वक्त इजरायली शेल्टर में इन हमलों से खुद को बचाएंगे। इजरायली सरकार ने इजरायली लोगों को अपने बम शेल्टर को साफ करने और उसे तैयार करने को कहा है। सी एन एन की रिपोर्ट के मुताबिक यरूशलेम में लोगों को निर्देश जारी किया गया है कि हमला होने की स्थिति में क्या करना है। लोगों को शेल्टर के रूप में इस्तेमाल किए जाने वाले पार्किंग स्थलों और बम शेल्टरों की सूची की फाइल दी गई है। इसमें कहा गया है कि लोगों को नब्बे सेकंड के भीतर बम शेल्टर तक पहुंचना होगा, वरना जान जा सकती है। यानी ईरान और हिजबुल्लाह के हमलों से बचने के लिए इजरायली नागरिकों के पास नब्बे सेकंड होंगे। इधर पूरी दुनिया की निगाहें इस वक्त ईरानी मिसाइलों और हिजबुल्लाह के रॉकेट ब्रिगेड पर टिकी हैं। जो जानकारी मिल रही है उसके हिसाब से ईरान, हिजबुल्लाह, हूथी और कुछ इस्लामिक लड़ाकों के ग्रुप्स ने Israel पर एक साथ हमले का प्लान बना लिया है। खबर तो यहां तक है कि ईरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने ईरान और हिजबुल्लाह के टॉप कमांडर्स के साथ मीटिंग की है, जिसके हिसाब से Israel पर इस बार निर्णायक हमला किया जाएगा।
Supreme leader Ayatollah Ali Khamenei ने ईरानी अखबार कहान में लेख लिखा है कि पिछली बार ऑपरेशन में ईरान ने Israel के सिर्फ कुछ ठिकानों को निशाना बनाया था, लेकिन अब Israel के अंदरूनी इलाकों जैसे तेल अवीव और हाइफा रणनीतिक केंद्रों पर हमला होगा। खामनेई ने यह भी लिखा है कि हानिया की हत्या में शामिल इजरायली अधिकारियों के घरों को निशाना बनाया जाएगा। इस बार का हमला बड़ा खतरनाक होगा, जिसे इंटरसेप्ट करना भी मुश्किल होगा।
रژیم صهیونی جنایتکار و تروریست با این اقدام زمینه مجازات سختی را برای خود فراهم ساخت و خونخواهی او را که در حریم جمهوری اسلامی ایران به شهادت رسید وظیفه خود می‌دانیم.
אזרחי ישראל, ימים מאתגרים לפנינו. מאז התקיפה בביירות נשמעים איומים מכל עבר. אנחנו ערוכים לכל תרחיש ונעמוד מלוכדים ונחושים מול כל איום. Israel תגבה מחיר כבד מאוד על כל תוקפנות נגדנו מכל זירה שהיא.
Ismail Haniyeh की मौत पर ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड्स ने बड़ा दावा किया है। दावा यह है कि हमास चीफ को मिसाइल अटैक में मारा गया है और इसमें Israel की मदद अमेरिका ने भी की है। लेकिन इससे भी बड़ी खबर गाजा से है, जहां हानिया की राइट हैंड यहां सिनवार को सुरंग के अंदर घेर लिया गया।
ismail haniyeh मारा गया, मोहम्मद दाइफ मारा गया, टारगेट पर याह्या सिनवार। गाजा पूरी तरह तबाह है, रफा में भी कोई सलामत नहीं। ठीक वही तस्वीर अब वेस्ट बैंक के तुलकरम की दिखाई देने लगी है। हर ओर तबाही, हर तरफ बर्बादी, हर तरफ गोलियों की गूंज, हर तरफ खंडहर, रॉकेट धमाके से जमींदोज हुए मकान, मिसाइल की मार से तबाह हुई बस्तियां, टैंकों के गोले से धुआं धुआं हुई गलियां। Israel ने तुलकरम को बारूद से पाट दिया है।
तुलकरम में Israel की एयर स्ट्राइक में पांच की मौत हुई है। I D F ने दावा किया है कि इस हवाई हमले में हमास का एक टॉप कमांडर ढेर हो गया है। I D F ने यह हमला कतर में हानिया का जनाजा उठने के बाद अंजाम दिया। दो अगस्त को कतर में हानिया को दफनाया गया। दोहा में हानिया को विदाई देने हमास का लीडर खलील अल हया पहुंचा था। उधर हानिया को कब्र में पहुंचाया गया, इधर Israel ने गाजा में कोहराम मचा दिया। तीन अगस्त की सुबह से भीषण बमबारी कर Israel ने गाजा पट्टी के उत्तर में एरेज क्रॉसिंग पर भारी तबाही मचाई है।
The I D F will not tolerate terrorist attack on Israeli civilians. We have been responding to these attacks with precise strikes on Hezbollah commanders, terror operatives, and military infrastructures in Lebanon. Hezbollah's ongoing aggression and brutal attacks are dragging the people of Lebanon and the entire Middle East into a wider escalation.
Israel air force जहां आसमान से बारूद बरसाकर हमास लड़ाकों का सफाया कर रही है, वहीं जमीन पर I D F commando Yahya Sinwar के सर्च ऑपरेशन में जुटे हैं। I D F की तरफ से दावा किया जा रहा है कि याया सिनवार किसी भी वक्त मारा जा सकता है। गाजा की सुरंगों में चल रहा सर्च ऑपरेशन याया सिनवार के खात्मे के बाद ही रुकेगा। I D F की तरफ से दावा किया जा रहा है कि याया सिनवार किसी भी वक्त मारा जा सकता है। गाजा की सुरंगों में चल रहा सर्च ऑपरेशन याया सिनवार के खात्मे के बाद ही रुकेगा।